नमस्कार दोस्तों, वर्चुअल क्लास ट्रेनिंग प्रोग्राम के इस सेशन में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं आनंद शर्मा आज आपको टाइप्स ऑफ मीटर के बारे में जानकारी एवं मार्गदर्शन प्रदान करूँगा। जैसा कि हम जानते हैं, दिन में रोज़ की लाइफ में हम कितनी बार मीटर का उपयोग सुनते हैं और उसे देखते हैं, उसे यूज़ भी करते हैं। तो ये मीटर क्या होता है, मीटर किस तरह काम करता है, मीटर की क्या-क्या उपयोगिता है जिसकी वजह से हम मीटर के बारे में आज पढ़ने जा रहे हैं, यह जानने के लिए हमने इस टॉपिक में आगे जो जो टॉपिक कवर किए हैं। जनरली मीटर्स बहुत सारे प्रकार के होते हैं। प्रेशर मेज़र करने के लिए मीटर्स होते हैं, ह्यूमिडिटी मेज़र करने के लिए मीटर होते हैं, लेकिन हम आज इलेक्ट्रिक जो क्वांटिटीज़ होती हैं उनको मेज़र करने वाले मीटर के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। आगे की स्लाइड में देखेंगे हम। आज हम इस टॉपिक में टाइप्स ऑफ मीटर कौन-कौन से हैं, कौन कितने प्रकार के इलेक्ट्रिक मीटर्स होते हैं, उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। उसमें एनालॉग मीटर्स होते हैं जो एमसी मीटर्स और एमआई मीटर जो एनालॉग मीटर के रूप में जाने जाते हैं, और मल्टीमीटर जो आज के ज़माने के डिजिटल मीटर्स हैं उसके बारे में भी हम विस्तार से जानकारी प्राप्त करेंगे। तो सबसे पहले मीटर का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में ख्याल क्या आता है कि मीटर किसे कहा जाता होगा, मीटर क्या होता है। तो मीटर एक इलेक्ट्रिक मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है जो डायरेक्टली किसी भी प्रकार की क्वांटिटी जैसे कि प्रेशर, फ्लो आदि को वोल्टेज, करंट, पावर और एनर्जी में कन्वर्ट करता है। इसका मतलब यह है कि यह एक प्रकार की क्वांटिटी को जिसे हम आसानी से देख सके, समझ सके, इस प्रकार की क्वांटिटी में कन्वर्ट करता है। बेसिक टाइप्स ऑफ मीटर कौन-कौन से हैं? बेसिक जनरली कैटेगरी इलेक्ट्रिक मीटर्स को टू कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, एनालॉग मीटर्स और डिजिटल मीटर्स। एनालॉग मीटर के भी दो भाग किए गए हैं। फर्स्ट मीटर है मूविंग मीटर, मूविंग कॉइल, जिसे एमसी मीटर भी कहा जाता है। दूसरा है मूविंग आयरन टाइप मीटर्स, जिसे एमआई मीटर भी कहा जाता है। और डिजिटल टाइप के मीटर्स जो होते हैं इलेक्ट्रिक मीटर्स, उसे जनरली मल्टी मीटर्स के नाम से जाना जाता है, जिसे डिजिटल वोल्ट मीटर या डीवीएम भी कहा जाता है। फर्स्ट हम एनालॉग मीटर्स के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो एनालॉग मीटर्स जनरली तीन तरह के प्रिंसिपल पे काम करते हैं। फर्स्ट टाइप का प्रिंसिपल है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मीन्स के जब भी कॉइल में से करंट पास होता है तो उसके आसपास जो मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस होती है उसकी वजह से जो फोर्स जनरेट होता है, उसकी वजह से जो भी उसके साथ इंस्ट्रूमेंट कनेक्ट होता है स्केल पे मूवमेंट करने के लिए, वह उसको फोर्स मिलता है और वो स्केल पे मूव करता है। दूसरे तरह के प्रिंसिपल है इलेक्ट्रोस्टैटिक। इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप के जो भी प्रिंसिपल यूज़ करते हैं उसमें जो भी कंडक्टर्स होते हैं जिसमें से हम करंट पास करते हैं, उस कंडक्टर में करंट जब पास होता है तो उसके आसपास मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है, जिसकी वजह से दो कंडक्टर के बीच में मैग्नेटिक फोर्स जनरेट होता है। उस मैग्नेटिक फोर्स की वजह से टॉर्क्यू जनरेट होता है जो स्केल से कनेक्टेड इंडिकेटर को मूव करता है। थर्ड टाइप के जो प्रिंसिपल है एनालॉग मीटर के, उसे इलेक्ट्रोथर्मिक टाइप का प्रिंसिपल कहा जाता है, जिसमें हीट इफेक्ट्स के यूज़ किए जाते हैं। आगे स्लाइड में हम देखेंगे मूविंग कॉइल मीटर या permanent magnet moving coil meter के कंस्ट्रक्शन के बारे में। यह एक प्रकार का एनालॉग मीटर है। यहाँ पे हम आगे देख सकते हैं, चलिए यहाँ पे moving coil permanent magnetic coil meter का कंस्ट्रक्शन दिया गया है। यह एन और एस यहाँ पे जो दर्शाया गया है वो एक परमानेंट मैग्नेट है जो magnetic field, strong magnetic field generate करने के लिए वह यहाँ पे यूज़ किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेशनरी आयरन कोर, यह एक स्टेशनरी मतलब स्टेबल आयरन कोर का यूज़ किया गया है। उसके ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पर रेक्टेंगुलर शेप में कोयल वाइंडिंग की गई है। इस कोयल को सप्लाई दिया जाएगा और इस स्टेशनरी आयरन कोर के साथ एक रोटेशनल रॉड कनेक्ट किया गया है, जिसके साथ यह स्केल पे मूव करने वाला इंडिकेटर कनेक्ट होता है। इसके फंक्शन के बारे में हम जानेंगे कि जब भी ये रेक्टेंगुलर कॉइल जो कनेक्टेड की गई है इसमें जब सप्लाई दी जाती है तो इसमें आसपास मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है और ये जो परमानेंट मैग्नेट हैं ये ऑलरेडी एक स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करते हैं और ये जब कॉइल में करंट पास होता है इसकी वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है यह मूव करते हैं वर्टिकल एक्सिस पे, जिसकी वजह से यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड पैदा हुई है उसको ये कट करते हैं। यहाँ मैग्नेटिक फोर्स कट होने की वजह से टॉर्क्यू जनरेट होते हैं। यह टॉर्क्यू जनरेट होने की वजह से ये जो रॉड कनेक्ट है जिसके साथ ये इंडिकेटर स्केल कनेक्टेड है यह मूव करती है। ये जो इंडिकेटर स्केल है जो मूव करती है वो उसका मूवमेंट टाइप्स ऑफ जो कॉइल में जितना करंट पास हो रहा है उसके हिसाब से यह यहाँ पे लगे हुए इंडिकेटर पे मूव करती है। ये स्केल स्टैंडर्ड स्केल का यूज़ किया जाता है जो यूनिफॉर्म स्केल होती हैं। अलग अलग मीटर में अलग अलग प्रकार की स्केल्स यूज़ की जाती हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो स्प्रिंग का यूज़ किया गया है शाफ्ट के साथ, यहाँ जो शाफ्ट कनेक्ट है उसके साथ जो स्प्रिंग का यूज़ किया गया है, यह स्प्रिंग ये शाफ्ट के साथ कनेक्टेड इंडिकेटर का जो मूवमेंट है ज़ीरो टू मैक्सिमम स्केल तक अकॉर्डिंग टू जो भी कॉइल में से करंट पास होता है, उसके हिसाब से जो भी टॉर्क्यू जनरेट होता है, उसके हिसाब से ये जो इंडिकेटर स्केल है यह ज़ीरो टू मैक्सिमम तक मूव होती है। अब जब भी इसमें से करंट पास नहीं होता है तो इसमें से किसी प्रकार की मैग्नेटिक फील्ड जनरेट नहीं होती है। मैग्नेटिक फील्ड जनरेट नहीं होने की वजह से इसमें किसी प्रकार का मूवमेंट नहीं होता है और टॉर्क्यू भी जनरेट नहीं होता है, जिसकी वजह से इस स्प्रिंग को ज़ीरो स्केल पर रखना आवश्यक है। तो ये स्प्रिंग का यह कार्य है कि जब भी इस कॉइल में से किसी भी प्रकार की मैग्नेटिक फील्ड या करंट पास नहीं हो रहा है तो इसको ज़ीरो पोजीशन पर बनाए रखें। इसी तरह जब ऐसे मूविंग कॉइल में से जब भी करंट पास होता है तो जो भी टॉर्क्यू जनरेट होता है उस करंट के हिसाब से टॉर्क्यू जनरेट करके इस स्केल को उस हिसाब से स्केल मीटर पे मूव करना होता है। तो उसकी जो गति है वो भी है स्प्रिंग मेज़र करती है, उसे कंट्रोल करती है। इसलिए स्प्रिंग का यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंस है। आगे की स्लाइड्स में हम इसके फंक्शन देखेंगे। मूविंग कॉइल मीटर्स को अगर हम ए मीटर की तरह यूज़ करते हैं, ए मीटर्स मीन्स जो भी करंट मेज़र करने के इंस्ट्रूमेंट होते हैं उसे ए मीटर्स कहा जाता है। तो हम एक ही मीटर को एज ए ए मीटर और as a volt meter use कर सकते हैं। उसका कनेक्शन किस तरह होता है वो हम इस स्लाइड्स में देखेंगे। यहाँ पे यह मूविंग कॉइल रेक्टेंगुलर शेप है जो मीटर के अंदर लगा हुआ है और उसके साथ साथ सीरीज़ में हमने कनेक्ट किया है। जो भी क्वांटिटी हमें मेज़र करनी है उसके साथ सीरीज़ में कनेक्ट किया जाता है। उस समय ये जो कॉइल का रेजिस्टेंस होता है वो काफ़ी लो होता है। लो होना ज़रूरी है क्योंकि इसकी वजह से जो लोडिंग इफ़ेक्ट है वो कम होती है। इस लोडिंग इफ़ेक्ट को कम करने के लिए हम यहाँ पर स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस का यूज़ करते हैं, जैसा आप इस फिगर में देख रहे हैं। स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस क्या करता है, ये जो भी कॉइल कनेक्टेड है सीरीज़ में उसका सीरीज़ में जो रेजिस्टेंस होता है उसको लो करते हैं, जिसकी वजह से जो भी हम मेज़र कर रहे हैं क्वांटिटी उसमें किसी प्रकार का डैमेज ना आए और उसको उसकी क्वांटिटी सही से हम मेज़र कर सकें। अगर हम ए मीटर्स का यूज़ करना चाहते हैं, जैसे वन एम्पियर, टू एम्पियर अलग अलग रेंज के करंट मेज़र करना चाहते हैं, तो उसके लिए हमें इस प्रकार की कंस्ट्रक्शन की ज़रूरत होती है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि अलग अलग वैल्यू के रेजिस्टेंस कनेक्ट किए गए हैं और उसके साथ यहाँ पर सीरीज़ में मूविंग कॉइल मीटर जिसे एम सी मीटर्स कहा जाते हैं वो कनेक्ट किए गए हैं। वो यहाँ पर उसके प्रॉप्स यहाँ पे आउटसाइड में कनेक्ट किए गए हैं। यहाँ पे पॉइंट ए और पॉइंट बी या पॉइंट सी डी ई ये अलग अलग रेजिस्टेंस की रेंज को बताते हैं, दर्शाते हैं। जब भी हम जिस तरह की रेंज के करंट मेज़र कर रहे हैं उस रेंज पे इसे मूव करना आसानी से मूव हो सकता है, आसानी से मूव किया जा सकता है। इसकी रेंज सेट करके हम आसानी से उस मीटर का करंट मेज़र कर सकते हैं। इस रेंज का ये बेनिफिट होता है कि इस रेंज की वजह से हमारा जो कंपोनेंट है, मेजरिंग कंपोनेंट, वो डैमेज नहीं होता है और हमारा जो क्वांटिटी में होती है उसे हम आसानी से सही मेज़र कर सकते हैं। मूविंग कॉइल मीटर को मल्टी रेंज वोल्ट मीटर की तरह यूज़ करना चाहते हैं, उसका कनेक्शन इस तरह से कुछ होता है।
जब भी हमें मूविंग कॉइल मीटर को as a volt meter use करना है, तब हम उसे पैरेलल में कनेक्ट करते हैं, जो भी हमें क्वांटिटी मेज़र करनी हो। यहाँ पे हम देख सकते हैं प्लस और माइनस। जो भी मूविंग कॉइल मीटर के प्रॉप्स होते हैं, उसके प्लस और माइनस को इस तरह कनेक्ट किया जाता है, जिससे हम उसमें पास होने वाले वोल्टेज को आसानी से मेज़र कर सकते हैं। जब भी हम वोल्टेज मेज़र करते हैं, उस, उसमें भी मूविंग कॉइल का जो मीटर होता है, उसका रेजिस्टेंस हाई होना चाहिए। अगर वो हाई नहीं होगा तो लोडिंग इफेक्ट की वजह से जो भी क्वांटिटी हम मेज़र कर रहे हैं वो सही क्वांटिटी हमें नहीं प्राप्त होती है। इसमें डिफ्लेक्शन होने के चांसेस है और रॉन्ग क्वांटिटी मेज़र मिलने के भी चांसेस है। उसकी वजह से हम यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने सी इसको रिमूव करने के लिए, इस प्रॉब्लम को रिमूव करने के लिए स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस को सीरीज़ में कनेक्ट किया है। ए मीटर्स में हम उसे उसे पैरेलल में स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस को कनेक्ट करते थे, यहाँ पे हमने सीरीज़ में कनेक्ट किया, जिससे इसकी लोडिंग इफेक्ट, जो भी लोड कनेक्ट कर रहे हैं इसके आगे जो भी क्वांटिटी मेज़र करनी है उसकी लोडिंग इफेक्ट कम हो जाए और जो भी क्वांटिटी हम मेज़र कर रहे हैं वो हमें बिना एरर के प्राप्त हो। जब भी हम मूविंग कॉइल मीटर को वोल्ट मीटर की तरह यूज़ करते हैं तो मल्टी रेंज वोल्ट मीटर बनाने के लिए उसे इस तरह के कनेक्शन दिए जाते हैं। अलग अलग रेजिस्टेंस को पैरेलली आउटपुट लेके यहाँ पे एक पॉइंट के साथ कनेक्ट किया जाता है और यहाँ पे पैरेलली मूविंग कॉइल मीटर को इन रेजिस्टेंस रेंज के साथ कनेक्ट करके एक पॉइंट बनाया जाता है। जब भी हमें जिस प्रकार का वोल्टेज मेज़र करना है, high, low, very high, very low, इस प्रकार के कैटेगरी बना के जिस प्रकार की वोल्टेज मेज़रमेंट करनी है, हम इस स्टेप को इस इसको मूवमेंट करके इस नॉब को उस तरह की रेंज के वोल्ट माप सकते हैं। अब मूविंग कॉइल मीटर्स के फ़ायदे क्या है, उसके उपयोग क्या है, उसके एडवांटेज क्या है, जिसकी वजह से हम मूविंग कॉइल जनरली यूज़ करते हैं। इसकी जो भी स्केल होती है वो यूनिफॉर्मली डिवाइड होती है, मतलब कि जब भी वो स्केल मूव करती है तो उसके जो पॉइंट स्केल पे दिए होते हैं वो यूनिफॉर्म होते हैं। जिस प्रकार का टॉर्क्यू जनरेट होता है उसी प्रकार से इसका मूवमेंट होता है इंडिकेटर का और उस तरह की क्वांटिटी हमें दर्शाता है। दूसरी इसका बेनिफिट है कि पावर कंजप्शन काफ़ी लो होता है इसका, क्योंकि थोड़े से ही पावर में यह काफ़ी अच्छी मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करता है, जिसकी वजह से जो टॉर्क्यू जनरेट होता है वो उसके मूवमेंट की वजह से हमें इंडिकेशन मिलते हैं मीटर पे। और टॉर्क्यू वेट रेशियो काफ़ी हाई होता है, जिससे क्या है इसकी एक्यूरेसी काफ़ी हाई मिलती है हमें। जो भी मूवमेंट होता है इंडिकेटर स्केल पे वो अकॉर्डिंग टू द कॉइल में जो करंट पास होता है उसकी वजह से होता है। जो टॉर्क्यू जनरेट होता है वो हम पैरेलली मेज़र कर सकते हैं स्केल पे। और मल्टी कॉइल मीटर को हम single instrument multi range A meter और मल्टी रेंज वोल्ट मीटर की तरह भी आसानी से उपयोग कर सकते हैं।
अब इसकी कुछ लिमिटेशंस भी है। ये जनरली डायरेक्ट डीसी करंट को मेज़र करने के लिए यूज़ कर, किया जाता है। एसी करंट मेज़र करने के लिए सूटेबल नहीं है, क्योंकि इसके लोडिंग इफेक्ट की प्रॉब्लम की वजह से ये जनरली डायरेक्ट करंट मेज़रमेंट के लिए यूज़ किया जाता है। इसकी इंस्ट्रूमेंट की कॉस्ट काफ़ी हाई होती है, पावर कंजप्शन लो होता है और सब बेनिफिट्स है, लेकिन इस इंस्ट्रूमेंट की कॉस्ट काफ़ी हाई होती है। इसकी वजह से इसका उपयोग पर्टिकुलर एरिया जहाँ एक्यूरेसी ज़्यादा चाहिए वहीं पे इसका उपयोग ज़्यादा किया जाता है। तो जो उसकी थर्ड लिमिटेशन है वो मैग्नेटिक स्ट्रेंथ वो टाइम के साथ चेंज होती है। अगर हम कंटिन्यू लंबे समय तक एक ही मेज़रमेंट करते रहें, इसकी वजह से जो कॉइल में से करंट पास हो रहा है, जिसकी वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रही है वो लो या हाई हो सकती है, जिसकी वजह से इंडिकेटर का डिफ्लेक्शन कम या ज़्यादा हो सकता है। तो जो हाई एक्यूरेसी एप्लीकेशन है, जहाँ एक्यूरेसी बहुत हाई चाहिए होती है, वहाँ पर मूविंग कॉइल टाइप मीटर्स का उपयोग किया जाता है। और इसमें एरर कौन कौन सी मिलती है हमें? जनरली फ्रिक्शनल एरर, जो भी शाफ्ट का मूवमेंट होता है अकॉर्डिंग टू the torque, उसकी वजह से जो एरर पैदा होती है उसे फ्रिक्शनल एरर कहा जाता है। मैग्नेटिक डीके, मैग्नेटिक डीके में क्या होता है, जो मैग्नेटिक फील्ड होती है वो जो भी करंट कॉइल में से पास होता है उसकी वजह से उसमें थोड़ा डिले होता है, इसकी वजह से जो तुरंत हमें आउटपुट नहीं मिलता उसमें हल्का सा डिले प्राप्त होता है, इसलिए मैग्नेटिक डीके कहा जाता है। थर्मो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, कभी कभी हीटिंग की वजह से भी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, तो उसे थर्मो इलेक्ट्रिक एरर्स कहा जाती है। टेम्परेचर एरर, काफ़ी देर तक इस मीटर का उपयोग करने की वजह से ये हीटिंग इफेक्ट की वजह से टेम्परेचर एरर भी आती है, जिससे जो भी स्केल का मेज़रमेंट हम कर रहे हैं उसमें एरर आने की संभावना होती है। आगे की स्लाइड्स में हम देखेंगे इस एरर को रिड्यूस कैसे किया जाता है, इस एरर को कम कैसे किया जाता है। तो हम फ्रिक्शनल एरर को कम करने के लिए जो भी इसमें बैलेंस वेट का यूज़ कर सकते हैं, जो भी शाफ्ट और इंडिकेटर स्केल यूज़ की जाती है उसके जो वेट होता है उसको बैलेंस करके हम फ्रिक्शनल एरर को दूर कर सकते हैं। और जो भी मैग्नेटिक डीके होता है, जो भी दूसरा पॉइंट था एरर का, तो उसे हम सूटेबल एगिंग इफेक्ट का यूज़ करके मैग्नेटिक जो भी डिले होता है उसको हम कम कर सकते हैं। स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस का उपयोग करके हम टेम्परेचर का जो वेरिएशन होता है ड्यू टू जो करंट पास होता है कॉइल में, उसकी हीटिंग इफेक्ट की वजह से जो टेम्परेचर में वेरिएशन आता है, जिसकी वजह से जो भी हम क्वांटिटी मेज़र करते हैं वो रॉन्ग आने के चांसेस होते हैं, तो उसे दूर करने के लिए हम स्वैम्पिंग रजिस्टर्स का यूज़ करते हैं। Last but not the least, temperature heating की वजह से जो प्रॉब्लम होता है उससे स्प्रिंग का जो मटेरियल है उसकी परमेबिलिटी, मैग्नेटिक कोर, वो सबको डिक्रीज़ करके हम आसानी से इस एरर को दूर कर सकते हैं। दूसरे तरह के जो मीटर होते हैं उसे मूविंग आयरन टाइप मीटर्स कहा जाता है। मूविंग आयरन टाइप मीटर का कंस्ट्रक्शन हम यहाँ पे देख सकते हैं।
जिस तरह मूविंग कॉइल मीटर्स में हम परमानेंट मैग्नेटिक और मूविंग कॉइल मैग्नेट का यूज़ करते हैं, इसी तरह यहाँ मूविंग आयरन मीटर के कंस्ट्रक्शन हम देख सकते हैं कि यहाँ एक फिक्स्ड आयरन when है। फिक्स्ड आयरन when का यूज़ किया जाता है जिस पर कॉइल वाइंडिंग की जाती है। दूसरा, उसके अंदर एक मूविंग आयरन वैन जो सिलेंडर शेप में है उसे रखा जाता है। उसके बाद एक फिक्स सिलेंडर कॉइल्स होती हैं जो आउटसाइड फिक्स और मूविंग आयरन कॉइल के आउटसाइड में लगाई जाती है, जिसके आउटपुट्स से कनेक्टेड इसका प्रॉप्स होते हैं। जो भी ये मीटर होते हैं एम आई मीटर, उसके प्रॉप्स इस कॉइल के आउटपुट में लगा कनेक्ट किए जाते हैं। अब जब भी हम इसमें सप्लाई देते हैं तो क्या होता है, जब भी इसको सप्लाई दी जाती है तो फिक्स आयरन वैन को जब सप्लाई मिलती है तो इसमें मैग्नेटिक, एक कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है। और जब भी इस मूविंग आयरन वैन को सप्लाई मिलती है तो यह मूविंग आयरन वैन मूव करता है राउंड शेप में, जिसकी वजह से जो ये permanent magnetic field fixed iron vane की वजह से जनरेट हुई है, यह उसे कट करता है। जब भी मैग्नेटिक फील्ड कट होती है उसके हिसाब से टॉर्क्यू जनरेट होता है। टॉर्क्यू मतलब एक प्रकार का फोर्स होता है जो इसके साथ कनेक्टेड इस शाफ्ट को मूव करता है। इस फोर्स की वजह से ये शाफ्ट मूव होता है। उसके इस शाफ्ट से कनेक्टेड ये स्केल जो इंडिकेटर स्केल है, पॉइंटर जिसे कहा, वह मीटर के स्केल पे मूव करती है। इस प्रकार से हम जो भी जो भी करंट या वोल्टेज मेज़र कर रहे हैं, जब भी इसे सप्लाई मिलती है उस हिसाब से ये इंडिकेटर स्केल पे मूव करती है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये स्केल पॉइंटर दिए गए हैं। जब भी कॉइल में जितना करंट या वोल्टेज जनरेट हो रहे हैं उसके हिसाब से जो भी टॉर्क्यू पैदा होता है उसी हिसाब से ये स्केल मूव करेगी। यहाँ पे भी जो हेरिंग स्प्रिंग यूज़ की गई, यह जो भी मूवमेंट है पॉइंटर के उसे परफेक्ट रखने के लिए, उसमें जो भी एरर आती है मूवमेंट में उसे रिड्यूस करने के लिए, जब भी कॉइल में करंट हो तो उसे मूव करने के लिए, और जब कॉइल में करंट ना हो तो उसे ज़ीरो पोजीशन पर रखने के लिए इस कंट्रोल स्प्रिंग का या हेरिंग स्प्रिंग का यूज़ किया जाता है। अब जब भी मूविंग आयरन कॉइल को हमें ए मीटर की तरह यूज़ करना है तो उसे कैसे कनेक्ट किया जाता है, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इंडक्टर के साथ रेजिस्टेंस कनेक्ट किए गए हैं, दो रेजिस्टेंस कनेक्ट किए गए और इसमें आउटपुट में रेजिस्टेंस मेज़र किए जाते हैं। करंट मेज़र करने के लिए मूविंग आयरन एमीटर्स का यूज़ करते हैं, तब ये हमेशा सीरीज़ में कनेक्ट होते हैं। सीरीज़ में कनेक्ट होने की वजह से इनका जो रेजिस्टेंस होता है काफ़ी हाई होता है। इसकी वजह से जो भी मेज़रमेंट हमें करना होता है वो सर्किट ब्रेक करके हम सीरीज़ में कनेक्ट करके आउटपुट करंट नाप सकते हैं। मूविंग आयरन मीटर्स को जब हम वोल्ट मीटर की तरह यूज़ करते हैं तो उसका कनेक्शन कैसा होता है। हमेशा हमें याद रखना चाहिए कि जब भी हम करंट मेज़र कर रहे हैं तो हमेशा मीटर को सीरीज़ में सर्किट के कनेक्ट किया जाता है, और जब भी वोल्टेज मेज़रमेंट होता है तो हमेशा पैरेलली जो भी क्वांटिटी मेज़र कर रहे हैं उसे उसके पैरेलल में कनेक्ट किया जाता है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो रेजिस्टेंस और इंडक्टर हमने जब ए मूविंग आयरन मीटर को as a A meter use कर रहे थे तो हमने उसे सीरीज़ में कनेक्ट किया था, यहाँ पर उसे पैरेलली कनेक्ट किया गया है लोड के अक्रॉस।
हम देख सकते हैं कि यहाँ पे हम वोल्टेज मेज़रमेंट कर रहे हैं, जो भी लोड है उसके अक्रॉस कितने वोल्टेज आ रहे हैं। यहाँ पर इंडक्टर और रजिस्टेंस को सीरीज़ में कनेक्ट करके लोड के पैरेलली यहाँ पे हम उसका जो भी वोल्टेज होता है उसे फाइंड कर सकते हैं। अब मूविंग आयरन मीटर्स के फ़ायदे क्या हैं? तो मूविंग आयरन जो भी एडवांटेज है, सबसे पहला एडवांटेज ये है कि इससे बहुत क्वांटिटी एसी और डीसी, अल्टरनेटिव करंट और डायरेक्ट करंट दोनों मेज़र किया जा सकता है। जबकि हमने मूविंग कॉइल मीटर में देखा था कि इसमें जनरली डीसी करंट का ही यूज़ किया जा सकता है। और इसका जो भी कंस्ट्रक्शन होता है वो काफ़ी रबिस्ट होता है, जिससे कोई डैमेज होने के चांसेस कम होते हैं। इसका कंस्ट्रक्शन में सिंपल मटेरियल्स यूज़ किए जाते हैं जो बनाने में, कंस्ट्रक्शन करने में भी वेरी ईजी होते हैं। और इसके जो स्टेशनरी पार्ट्स होते हैं वो भी काफ़ी सिंपल होते हैं। लो कॉस्ट मटेरियल से बनता है, इसकी कॉस्ट वेरी लो होती है, जबकि हम मूविंग कॉइल मटेरियल में देख रहे थे कि उसकी कॉस्ट काफ़ी हाई होती है। तो यहाँ पर जनरली जहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्यूरेसी की संभावना नहीं है तो वहाँ पे हम इस इंस्ट्रूमेंट का आसानी से यूज़ कर सकते हैं। टॉर्क वेट रेशियो भी काफ़ी हाई होती है, जिससे जो फ्रिक्शन एरर्स आ रही थी जो मूविंग कॉइल मीटर्स में, वो इसमें काफ़ी कम हो जाती है। अब इसमें भी कुछ एरर्स आती हैं। उस एरर में हम देख सकते हैं कि टेम्परेचर वेरिएशन की वजह से जो भी कॉइल में मूवमेंट हो रही है, कॉइल की करंट पास हो रहा है, जिसकी वजह से हीटिंग इफेक्ट पैदा होती है, उस हीटिंग इफेक्ट की वजह से शाफ्ट के मूवमेंट में थोड़ी सी वेरिएशन आती है। इससे टेम्परेचर वेरिएशन की वजह से इसके मेज़रमेंट में प्रॉब्लम्स होती हैं। और दूसरा इसकी जो एरर्स है वो फ्रिक्शन एरर है, जो मैग्नेटिक इफेक्ट की वजह से जो भी शाफ्ट मूव होती है उसकी वजह से जो उसमें घर्षण पैदा होती है, उस घर्षण की वजह से भी स्केल की जो मूवमेंट होती है वो थोड़ी डिफ्लेक्ट होती है। और थर्ड इसकी जो एरर्स है हम देख सकते हैं कि मैग्नेटिक जो फोर्स जनरेट होता है वो कॉइल में जो करंट होता है उसके अकॉर्डिंग होता है, लेकिन कभी-कभी मैग्नेटाइज फोर्स काफ़ी कम या काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से जो शाफ्ट मूव होती है उस शाफ्ट की मूवमेंट पे भी इसका असर देखा जा सकता है, जिससे हमें रॉन्ग रीडिंग्स मिल सकती है मेजरमेंट की। और डिफ्लेक्टिंग टॉर्क्यू जो स्क्वायर ऑफ द करंट के प्रोपोर्शनल नहीं होते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें R M S value generally measurement करनी होती है जब भी हम करंट या वोल्टेज मेजरमेंट करते हैं, लेकिन जो उसके according to deflecting torque generate होना चाहिए वो उसके प्रोपोर्शनल में नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से इस प्रकार के मीटर में ये एरर भी देखी जाती है। तो इस तरह से हमने एनालॉग मीटर में moving coil, moving iron type के कॉइल्स के बारे में जानकारी प्राप्त की, उसके फ़ायदे, उसकी लिमिटेशंस और उसकी जो भी एरर है उसके बारे में जानकारी प्राप्त की। उस एरर को कैसे दूर किया जाता है कुछ रेजिस्टेंट इंडक्टर का यूज़ करके, वो हमने देखा। अब हम आगे देखेंगे कि जनरली अभी का ज़माना डिजिटल है, इसलिए हम पुराने इंडिकेटर टाइप के जो भी मीटर्स होते हैं, मूवमेंट जिसमें इंडिकेटर के द्वारा होती है, उसकी जगह डिजिटल मल्टीमीटर्स का उपयोग करते हैं। एक ही मल्टीमीटर की उपयोग करके हम उसमें resistance, voltage, DC voltage, AC voltage, काफ़ी सारी एप्लीकेशंस एक ही मीटर का यूज़ करके हम यूज़ कर सकते हैं, जिसमें हम आगे देखेंगे मल्टीमीटर्स।
यहाँ पे हम देख सकते हैं जनरली अभी जो लेटेस्ट मल्टीमीटर है उसका यहाँ पे एक फिगर दी गई है। यहाँ पे ये डिस्प्ले है, यहाँ पे जो भी क्वांटिटी मेज़र करते हैं, यहाँ पे अलग अलग तरह की रेंज दी गई है। डीसी रेंज है, एसी रेंज है। यहाँ पर यहाँ पे हम रेजिस्टेंस मेज़र कर सकते हैं, कंटिन्यूटी टेस्टिंग भी कर सकते हैं और यहाँ पर H F E transistor testing भी की जाती है। मतलब एक ही मल्टीमीटर का यूज़ करके हम हर तरह के लगभग इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को यहाँ पे मेज़रमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर अलग अलग रेंज में मेज़रमेंट के लिए प्रॉप्स दिए गए हैं। जिस तरह की हमारी मेज़रमेंट है, हाई वोल्टेज या लो वोल्टेज या हाई करंट या लो करंट, वहाँ पे हम ये कनेक्ट करके प्रॉप को इसकी मेज़रमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे हम D V M digital voltmeter का ब्लॉक डायग्राम देख सकते हैं। यहाँ पर डिजिटली क्वांटिटी जनरली मेज़र की जाती है। जैसा कि हम जानते हैं कि डिजिटल सिग्नल टू टाइप्स के ही होते हैं, ज़ीरो या वन, हाई या लो, दो ही कंडीशन होती है। तो जिस भी तरह का आ, हम सिग्नल देते हैं उसके अकॉर्डिंग टू यहाँ पर डीसी मेज़रमेंट करना है तो डीसी स्विच सिलेक्ट होगी, एसी मेज़रमेंट करना है तो एसी सिलेक्ट स्विच कर सकते हैं। अगर हम रेजिस्टेंस मेज़र कर रहे हैं तो यहाँ पे ओहम्स पे यह स्विच कनेक्ट होगी। बाद में यहाँ पे एटेन्यूटर्स दिए गए हैं जो रिलेटिव इनपुट्स को एटेन्यूट करके उसे एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्ट कर पास भेजते हैं। जो भी एनालॉग क्वांटिटी जो भी हम मेज़र कर रहे हैं उसे हमें डिजिटल डिस्प्ले पे देखना है, तो वहाँ पे एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर उस एनालॉग क्वांटिटी को अकॉर्डिंगली पैरेलली डिजिटल वोल्टेज में कन्वर्ट करके हमें डिस्प्ले यूनिट पे दिखाते हैं, जिससे हमें जो भी क्वांटिटी मेज़र कर रहे हैं वो आसानी से डिस्प्ले यूनिट पे देख सकते हैं। मल्टीमीटर का उपयोग इतना सारा है जिसकी वजह से आज हर जगह मल्टीमीटर्स के यूज़ हो रहे हैं। यहाँ पे हम कुछ एप्लीकेशन देख रहे हैं कि मल्टीमीटर कहाँ कहाँ जनरली यूज़ किया जाता है आज के ज़माने में। तो करंट है, डीसी, डीसी प्रकार के करंट का भी मेज़रमेंट होता है, एसी प्रकार के करंट का भी मेज़रमेंट हम आसानी से मल्टीमीटर के द्वारा कर सकते हैं रेंज सिलेक्शन करके। जब भी डीसी करंट मेज़रमेंट कर रहे हैं तो डीसी मोड में रखना चाहिए, जब भी करंट एसी में मेज़रमेंट कर रहे हैं तो एसी रेंज में रख के उसे करंट को सीरीज़ में हमेशा कनेक्ट करके मेज़रमेंट करना। जब भी वोल्टेज हम मेज़रमेंट कर रहे हैं तो वोल्टेज भी डीसी और एसी दोनों वोल्टेज हम मेज़रमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा रेजिस्टेंस, किसी भी प्रकार के सर्किट में लगे हुए रेजिस्टेंस का भी मेज़रमेंट मल्टीमीटर के द्वारा आसानी से होता है। टेम्परेचर, टेम्परेचर मेज़रमेंट भी मल्टीमीटर के द्वारा होता है। फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी का भी मेज़रमेंट हम आसानी से इसमें कर सकते हैं। ट्रांजिस्टर टेस्टिंग, जो ट्रांजिस्टर जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, जो भी इलेक्ट्रॉनिक सर्किटरी है आज के ज़माने में उसका हार्ट कहा जाता है, उसके भी अलग अलग तरह के टेस्ट मल्टीमीटर द्वारा किए जा सकते हैं। Last but not the least, continuity test. Continuity मतलब जो भी हमने सर्किट कनेक्ट करी है उसमें कंटिन्यूटी मिल रही है कि नहीं, उसमें सप्लाई मिल रहा है कि नहीं, from starting point to end point हमें उसकी टेस्टिंग करनी है, तो भी वहाँ पे हम मल्टीमीटर का आसानी से यूज़ कर सकते हैं। आगे की स्लाइड्स में हम देखेंगे कि मल्टीमीटर का वोल्टेज मेजरमेंट की तरह कैसे यूज़ करते हैं। किसी भी एक सर्किट में अगर हम हमें वोल्टेज मेजरमेंट करना है यूजिंग मल्टीमीटर, तो उसको हम लोग कैसे कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर एक एम्पलीफायर की सर्किट यूज़ की गई है, जहाँ पे हम देख सकते हैं ट्रांजिस्टर है, यहाँ पे लोड रेजिस्टेंस कनेक्ट किया है जिसके अक्रॉस हमें वोल्टेज मेजरमेंट करना है। तो जो भी मल्टीमीटर होते हैं उसके जो प्रॉप्स हैं पॉजिटिव और नेगेटिव, उसे इस लोड के अक्रॉस कनेक्ट किया जाता है, जिसे हम पैरेलली कह सकते हैं। पैरेलली कनेक्ट करके इन प्रॉप को हम आसानी से इसमें पास होने वाले वोल्टेज को यहाँ पे डिस्प्ले पे देख सकते हैं, जिसे जब भी वोल्टेज मेजरमेंट करना है तो इसका ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी है। हमेशा पैरेलली मेजरमेंट करना है, अक्रॉस the load हमेशा मेजरमेंट होता है वोल्टेज का। आगे हम देख सकते हैं कि मल्टीमीटर का जब भी हम करंट मेजरमेंट करने के लिए यूज़ करते हैं तो उसे कैसे कनेक्ट किया जाता है। जब भी करंट में मेज़र करना होता है उसकी जनरली मेथड ये है कि सर्किट को ब्रेक करके सर्किट के एक पॉइंट पे पॉजिटिव टर्मिनल मल्टीमीटर का और एक पॉइंट पे नेगेटिव टर्मिनल कनेक्ट किया जाता है और उसमें से जो भी पास होने वाला करंट है उसकी रेंज सिलेक्ट करके हम यहाँ पर डिस्प्ले पे आसानी से उसको करंट को देख सकते हैं। करंट मेजरमेंट करते समय हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि इसे हमेशा सीरीज़ में कनेक्ट करना चाहिए। सीरीज़ में कनेक्ट करने के लिए जनरली ईजी होता है कि हम सर्किट को ब्रेक करें, ब्रेक करके एक टर्मिनल पे पॉजिटिव और एक टर्मिनल पे नेगेटिव प्रोब को कनेक्ट करके जो भी करंट होता है उसकी रेंज सिलेक्ट करके आसानी से हम उस पर डिस्प्ले पे यह देख सकते हैं। अब अगर मल्टीमीटर का जब भी हम रेजिस्टेंस मेज़रमेंट करने के लिए यूज़ करते हैं तो उसमें कुछ सावधानियाँ रखनी होती है हमें। जब भी हम जिस भी सर्किट का रेजिस्टेंस हम यूज़ कर रहे हैं तो जनरली हमें सर्किट लाइव सर्किट के अंदर रेजिस्टेंस टेस्ट नहीं करना चाहिए। हमें उस रेजिस्टेंस को बाहर निकाल के उसकी वैल्यू टेस्ट करने के लिए उसके अक्रॉस दोनों टर्मिनल पे मल्टीमीटर के दोनों प्रॉब कनेक्ट के करके हम उसका टेस्टिंग, उसकी वैल्यू का टेस्टिंग, रेजिस्टेंस वर्किंग है या नहीं उसका टेस्टिंग आसानी से कर सकते हैं। हमें इसे निकालना इसलिए ज़रूरी है कि मान लो अगर उस सर्किट में लाइव सर्किट है उसमें से वोल्टेज पास हो रहे हैं तो ये जब भी मेज़रमेंट हम उसके अक्रॉस करेंगे तो हो सकता है कि कोई भी स्पाइक्स, वोल्टेज की स्पाइक्स आए या करंट की स्पाइक्स आए, जिसकी वजह से मल्टीमीटर डैमेज होने के चांस होते हैं और रजिस्टर भी डैमेज हो सकता है। इसकी वजह से हमें उसकी सेफ्टी के लिए, सर्किट की सेफ्टी के लिए अगर हम रेजिस्टेंस निकाल के उसको अलग तरह से मेज़रमेंट करें तो उसकी आसानी से वैल्यू हम देख सकते हैं। जब भी हम डीसी वोल्ट मेज़रमेंट करते हैं, अभी तक हमने देखा कि हम आगे एसी वोल्टेज या करंट कैसे मेज़रमेंट करते हैं, यहाँ पे हम देख रहे हैं कि मल्टीमीटर का यूज़ करके डीसी वोल्टेज का मेज़रमेंट कैसे किया जाता है। यहाँ पे एक एम्पलीफायर की सिंपली सर्किट ली गई है, यहाँ पे एक लोड कनेक्ट किया गया। इस लोड के अक्रॉस, जैसा हमने एसी मेज़रमेंट में देखा था कि लोड के अक्रॉस मल्टीमीटर के प्रॉप्स को कनेक्ट करके हम यहाँ पर उसके अक्रॉस जो भी वोल्टेज होता है डीसी वोल्टेज, उसे आसानी से देख सकते हैं डिस्प्ले पे। इस वोल्टेज को मेज़रमेंट करने के लिए हमें डीसी रेंज सिलेक्ट करनी होगी। डीसी रेंज में जितने वोल्टेज एक्सपेक्ट कर रहे हैं हम उस रेंज में इसे रख के यहाँ पे आसानी से डीसी वोल्टेज मेज़रमेंट किया जा सकता है।
और मल्टीमीटर का सबसे ज़्यादा उपयोग होता है कंटिन्यूटी टेस्टिंग में। किसी भी सर्किटरी में start to the end connections बन रहे हैं कि नहीं, उसमें करंट पास हो रहा है कि नहीं, उसमें कंटिन्यूटी मीन्स उसमें सप्लाई मिल रही है कि नहीं हर कंपोनेंट को, उसे टेस्ट, उस टेस्ट को कंटिन्यूटी टेस्टिंग कहा जाता है। जब भी हम कंटिन्यूटी टेस्टिंग करते हैं मल्टीमीटर में, उसमें एक बज़र का डिस्प्ले दिया होता है। उस बज़र के डिस्प्ले पे नॉब को मूव करके वायर के स्टार्टिंग एंड एंडिंग पॉइंट को या सर्किट के स्टार्टिंग एंड एंडिंग पॉइंट को कनेक्ट किया जाता है। अगर बज़र में साउंड होता है तो समझ लो कि कंटिन्यूटी अच्छी है, पूरा supply starting to the end मिल रहा है हमें सर्किट में। अगर बज़र नहीं बजता है, बज़र में साउंड नहीं आता है, उसका मतलब है कोई स्टार्टिंग टू द एंड बीच में कोई प्रॉब्लम्स आ रही हैं, सर्किटरी में कंटिन्यूटी नहीं मिल रही है। इससे सर्किटरी अच्छी तरह वर्क नहीं करेगी और हमें आउटपुट नहीं मिलेगा। ये मेजरमेंट हम आसानी से कंटिन्यूटी टेस्टिंग द्वारा मल्टीमीटर का यूज़ करके कर सकते हैं। तो इस तरह आज हमने टाइप्स ऑफ मल्टीमीटर के बारे में जानकारी सह मार्गदर्शन प्राप्त किया। आपने इतनी देर मुझे सुना, इसके लिए आपका खूब खूब धन्यवाद। नमस्कार।